मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य हैं, मनुष्य आत्मा अपनी पूरी कमाई अनुसार भविष्य प्रारब्ध भोगते हैं। अपनी पूरी कमाई अनुसार भविष्य प्रारब्ध भोगते हैं। देखो, बहुत मनुष्य ऐसे समझते हैं कि हमारे पूर्व जन्म की अच्छी कमाई से अभी ये ज्ञान प्राप्त हुआ। हम कहते हैं ना कि पिछले जन्मों में आपने बहुत अच्छी भक्ति की है, बहुत अच्छे कर्म किए हैं, जो अब आपको कौन मिला है? भगवान मिला, ज्ञान मिला है, हमें ज्ञान समझ में आया है। परंतु ऐसी बात है नहीं, समझ रहे हैं परंतु ऐसी बात तो है ही नहीं। पूर्व जन्म का अच्छा फल है ये तो हम जानते हैं। कल्प का चक्र फिरता रहता है, सत्तो रजो तमो बदली होता रहता है, परंतु ड्रामा अनुसार पुरुषार्थ से प्रारब्ध बनना, बनने की मार्जिन रखी है। पुरुषार्थ अनुसार, प्रारब्ध अनुसार, ड्रामा अनुसार पुरुषार्थ से आप पुरुषार्थ करेंगे, प्रारब्ध की भी की मार्जिन रखी है, तब तो वहां सतयुग में कोई राजा रानी, कोई दासी, कोई प्रजा पद पाते हैं। आप पुरुषार्थ करते हैं तभी तो वहां राजा रानी प्रजा दासी सब बनते हैं। तो यही पुरुषार्थ की सिद्धि है। वहां द्वैत ईर्ष्या होती नहीं। द्वैत माना दो मत, एक ही मत होती है, दो मत नहीं होती। ईर्ष्या वहां होती नहीं। वहां प्रजा भी सुखी है, राजा रानी भी सुखी है। प्रजा की ऐसी संभाल करता है राजा जैसे माँ बाप अपने बच्चों की संभाल करता है। वहां गरीब साहूकार सब संतुष्ट होते हैं। सतयुग में गरीब भी होते हैं, साहूकार भी होते हैं, परंतु तो सभी क्या होते हैं? संतुष्ट होते हैं। इस एक जन्म के पुरुषार्थ से 21 पीढ़ी के लिए सुख भोगेंगे। यह है अविनाशी कमाई। जो इस अविनाशी कमाई में अविनाशी ज्ञान से अविनाशी पद मिलता है, हम अभी सतयुगी दुनिया में जा रहे हैं। ये प्रैक्टिकल खेल चल रहा है, यहाँ कोई छू मंतर की बात नहीं।
अच्छा, ओम शांति। विस्तार से जानने के लिए विश्व में 140 देशों में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें और यदि कोई प्रश्न हो या कोई बात स्पष्ट ना हो रही हो तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।